देखो हमने जो है ना वो स्ट्रेट लाइन ग्राफ्स पढ़े थे। अब मैं आपको स्ट्रेट लाइन ग्राफ जो है वो लेट से हमने एक ग्राफ पढ़ा था y is equals to two, y is equals to two का एक जो है ना वो स्ट्रेट लाइन ग्राफ पढ़ा था या स्ट्रेट लाइन बनाई थी। जब y is equals to two की स्ट्रेट लाइन की बात करते हैं तो हमारे पास अगर x और y axis दोनों बने हुए हों, ये x axis है और ये y axis है, y is equals to two की ये एक स्ट्रेट लाइन होगी, ठीक है ना, ये y is equals to two की एक स्ट्रेट लाइन है, सही है। अब अगर लेट से आपको ये कहा जाए कि आप वो पर्टिकुलर एरिया शेड करो जहाँ पर y is greater than और is equals to two, यानी कि एक एरिया शेड करो ग्राफ पेपर पर जहाँ पर y की वैल्यू टू या टू से ज़्यादा हो, तो आप क्या करोगे, सेम ग्राफ बनाओगे, सेम ग्राफ पर यही आपकी एक्स एक्सिस है, यही आपका वाई एक्सिस है, यहाँ पे लेट से एक्स वन है, यहाँ पर एक्स टू है, फिर एक्स जो है ना वो थ्री है। अब अगर बोला जा रहा है y is greater than और is equals to to, यानी कि आपने वो एरिया शेड करना है जहाँ पर y की वैल्यू टू या टू से ज़्यादा होगी, यानी कि जहाँ पर y to आ रहा है ना उसके ऊपर वाला एरिया जो है वो शेड हो रहा होगा। ये वो एरिया है जहाँ पर y की वैल्यू टू से ज़्यादा है और इसको हम बोलते हैं y is greater than और is equals to two. Y is greater than और is equals to two, y two से ज़्यादा या टू के बराबर है। इसी तरह से अगर आपको ये बोला जाए कि वो एरिया शेड करो जहाँ पर लेट से ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस है, यहाँ पर एक्स वन है, यहाँ पर एक्स टू वाई टू है, अगर आपको बोला जाए y is less than और is equals to to वाला एरिया शेड करो तो ये जो पर्टिकुलर लाइन है y is equals to two की, आप इसके नीचे वाला एरिया शेड करोगे पूरा। इसको हम कहते हैं y is less than और is equals to to वाला एरिया, यानी कि इस एरिया में y की वैल्यू टू या टू से कम होगी। अब इन तीनों एग्जाम्पल्स को कॉपी करो जल्दी से, जल्दी से कॉपी कर लो।
पूरे एक्स के पैरेलल गिर रहा है।
हम्म, क्या कर रहे हो तुम?
बस चेक कर रहा था।
चलो जल्दी से कॉपी करो भाई। कल तुम लोगों का चैप्टर नंबर वन का टेस्ट है, पता है ना? पता है ना?
एमसीक्यू बेस्ड ही होगा ना?
मैंने नहीं बनाया, फबिया ने बनाया है, वो टीचर असिस्टेंट जो है।
और असाइनमेंट जमा कराना है।
हाँ, आज करवाने थे, कल करवाने थे?
कौन सा
ग्रुप पे नहीं हो तुम क्या?
कौन सा असाइनमेंट?
अच्छा, तुम लोगों के ग्रुप पे नहीं बताया अभी उसने? रेगुलर वालों को बताया होगा शायद। फास्टैग पे नहीं आया कोई मैसेज असाइनमेंट का? आया है?
मुझे कौन सा सब्जेक्ट? कब आया?
चैप्टर वन का कल टेस्ट है, इसका मैसेज तो आया है ना फास्टैग में?
नहीं।
ये तो पता है ना तुम्हें?
ये तो पिक्चर आई थी ना?
हाँ
ये तो पिक्चर आई थी।
हाँ, तो असाइनमेंट की, की, की क्या पिक्चर बनाकर भेजे तुम्हें? हाँ, नहीं आया लिखा हुआ? मैंने तो पूछा था, शायद उसने भेज दिया था। खैर चलो आज दे देंगे असाइनमेंट।
अच्छा, अब इसी तरह से, इसी तरह से अगर मैं आपको बोलूं x is equals to four की लाइन बनाओ तो क्या होगा? हम आप अपने पास जो है ना वो तीन कंडीशंस बनाते हैं, x is equals to four, x is less than और is equals to four, x is greater than और is equals to four. ये वन है, ये टू है, ये थ्री है और ये फोर है। x is equals to four की ये स्ट्रेट लाइन है, ठीक है। अच्छा, जब सवाल बोलते हैं x is less than और is equals to four, तो जहाँ पर x की वैल्यू फोर होती है उससे पहले वाला एरिया जो है वो हम शेड कर लेंगे। और अगर सवाल में लिखा हुआ हो कि x is greater than और is equals to four, तो जहाँ पर x की वैल्यू फोर है हम उससे आगे वाला एरिया शेड करेंगे, क्योंकि आगे के एरिया में x की वैल्यू फोर या फोर से ज़्यादा होगी, फाइव होगी, सिक्स होगी, सेवन होगी। सही है, इसको भी कॉपी कर लो।
अगर वो y is equals to 2 गया या x is equals to 4
अगर अगर छोड़ दो ना, अगर अगर छोड़ो, अगर वाले सवाल नहीं पूछो, नहीं क्या
नहीं तो फिर
ये, ये क्या है, ये समझ में आ गया, आ गया ना, बस हो रहा है ना सी है, सही है, करो, अगर छोड़ दो
न्यू है ना सब सीख जाएंगे।
सीख जाएंगे।
सर को लगता है कि क्वेश्चन ज़्यादा नहीं करता।
सही है भाई,
तीसरा क्वेश्चन से नहीं दूसरा। चौथा है। ये वाला सर।
फास्ट ट्रैक है, सही है भाई। अच्छा, अब <clears throat> एक ही डायग्राम पर अगर लेट से देखो, यहाँ तो अलग-अलग डायग्राम्स पर अलग-अलग ग्राफ पर हमने सारी चीज़ें करी हैं। मैं आप लोगों को एक सवाल देता हूँ और उस पर मैं ये कहता हूँ एक सिंगल ग्राफ पर, यानी कि ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, एक सिंगल ग्राफ पर, एक सिंगल ग्राफ पर आप क्या करो कि एक एरिया शेड करो जहाँ पर y is greater than or is equals to 1, y is less than or is equals to 5, x is greater than or is equals to 2, x is less than or is equals to 7।
एक सिंगल ग्राफ पर एक एरिया शेड करो जो इन चारों कंडीशंस को मीट करता हो। करो ज़रा, बनाओ, क्या बनाते हो देखें। एक ही ग्राफ पर सब बनाना है। अगर मैं यहाँ पे लेबलिंग कर दूँ two four six eight ten, यहाँ पे लिख दूँ मैं two four six eight ten. X is greater than और is equals to one, sorry y is greater than और is equals to one, यानी कि ये y is equals to one की लाइन होगी। Y is greater than और is equals to one का मतलब ये है कि फीजिबल रीजन इस लाइन के ऊपर होगा।
Yes, sir.
फिर इसी तरह से लिखा हुआ है y is less than और is equals to five, यहाँ पर y five होगा, लेस देन और is equals to five, यानी कि जो रीजन होगा, जो एरिया शेड करूँगा वो इसके नीचे होगा। X is greater than और is equals to two, यहाँ पर x टू है, x is greater than और is equals to to का मतलब इसके राइट साइड पर, और x is less than और is equals to seven, यहाँ पर आपके पास जो है ना x seven है, लेस देन और is equals to seven का मतलब हो गया x के लेफ्ट साइड पर। तो हमारा जो रीजन शेड होगा, जो सारी बातें मानता है, वो ये बॉक्स होगा। ठीक है, नहीं समझ आया तुम्हें? आया समझ? आ गया समझ? तुम्हें समझ आ गया? पक्की बात है।
ये
शेडेड रीजन है, ठीक है ना। शेडेड रीजन में क्या हो रहा है, अगर मैं शेडेड रीजन से कोई भी पॉइंट पिक करूँगा, अगर मैं इस शेडेड रीजन से कोई भी पॉइंट पिक करूँगा, कोई भी कोऑर्डिनेट पिक करूँगा, ये वाला, ये वाला, कोई भी कोऑर्डिनेट पिक करूँगा, तो इसमें ये चारों बातें पूरी हो रही होंगी। चारों बातें क्या पूरी हो रही होंगी कि y की वैल्यू वन से ज़्यादा होगी, फाइव से कम होगी, x की वैल्यू टू से ज़्यादा होगी, सेवन से कम होगी। ये सारी बातें मुकम्मल तौर पर सेटिस्फाई हो रही होंगी, पूरी हो रही होंगी। अगर फॉर एग्जांपल इस वाले पॉइंट की बात कर लेते हैं, इसको ए कह देते हैं, इस वाले पॉइंट की बात कर लेते हैं, इसको बी कह देते हैं। तो अगर मैं ए की बात करता हूँ ना, ए पॉइंट क्या है, four comma four, B point क्या है, Six comma four.
Six four comma four six comma four.
अगर आप ऊपर वाली कंडीशंस देखो तो कंडीशन ये थी कि x की वैल्यू जो है वो टू से ज़्यादा और सेवन से कम होगी, ऐसा है। फोर या सिक्स जो है वो टू से ज़्यादा है और सेवन से कम है। और y की वैल्यू वन से ज़्यादा होगी, वन या वन से ज़्यादा और फाइव या फाइव से कम होगी, ऐसा भी है। Y की जो वैल्यू आ रही है इन दोनों केसेस में फोर आ रही है, जो कि वन या वन से ज़्यादा भी है और फाइव या फाइव से कम भी है, ठीक है। ये जो एरिया आपने शेड किया है, क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये दी गई चारों कंडीशंस पूरी करता है? चारों कंडीशंस पूरी करता है ना। तो हम इस तरह के जो एरिया होता है ना, जो सारी कंडीशंस मीट करें, इसको हम फीजेबल रीजन कहते हैं। फीजेबल रीजन, ठीक है। फीजेबल रीजन क्या होता है? फीजेबल रीजन के लिए आप कह सकते हो an area which satisfies all mentioned inequalities. Feasible region एक ऐसा एरिया होता है जो दी गई सारी की सारी इनइक्वलिटीज़ को एक साथ मीट कर रहा हो। An area which satisfies all mentioned inequalities, बताई गई जितनी भी इनइक्वलिटीज़ थी, यहाँ पर चार थी, उन चारों की बात मान रहा हो, चारों चीज़ें जो है, चारों कंडीशन जो है वो एक ही साथ इकट्ठा पूरी हो रही हों, उसको हम फीजेबल रीजन कहते हैं। तो ये जो हमारा येलो से शेड किया हुआ एरिया है, इसको हम फीजेबल रीजन कहेंगे, ठीक है। अच्छा, फीजेबल रीजन की भी दो टाइप्स होती हैं। एक टाइप कहलाती है बाउंडेड फीजेबल रीजन। ये वाला जो फीजेबल रीजन आपने बनाया है ना, इसको हम बाउंडेड फीजेबल रीजन कहेंगे। बाउंडेड बाउंडेड फीजिबल रीजन कहेंगे। ये जो फीजिबल रीजन हमने यहाँ पर शेड किया है येलो से, इसको हम बाउंडेड फीजिबल रीजन कहेंगे। बाउंडेड फीजिबल रीजन वो फीजिबल रीजन होता है कि जो जिसकी चारों तरफ जो है ना वो बाउंड्रीज हों। बाउंडेड फीजिबल रीजन वो फीजिबल रीजन होता है जिसकी चारों तरफ बाउंड्रीज हों। अगर हम ये येलो वाला रीजन देखते हैं तो ये चारों तरफ से पैक है, तीन तरफ से तरफ से पैक होगा तो क्या वो बाउंडेड रीजन कहलाएगा? हाँ, तो भी वो बाउंडेड रीजन कहलाएगा। बाउंड्री हो उसकी, ठीक है ना, बाउंड्री हो, तीन तरफ से अगर वो पैक होगा तो वो भी बाउंडेड फीजिबल रीजन कहलाएगा। देखो यहाँ पर जो कंडीशन है वो इस तरह का फीजिबल रीजन है, बाउंड्री है, बिल्कुल है। अगर इस तरह का कोई रीजन बन रहा हो ये भी बाउंडेड फीजिबल रीजन कहलाएगा। यानी कि सारी जितनी भी साइड्स हैं, जितनी भी साइड्स हैं उन सारी साइड जो है वो बाउंड्री हो और वो उस बाउंड्री के अंदर हो तो हम उसको कहेंगे बाउंडेड फीजिबल रीजन। ठीक है, दूसरा केस करते हैं। लेट से कि आपके पास जो है ना वो y is greater than और is equals to 3, x is greater than और is equals to 2। Y is greater than और is equals to 3, x is greater than और is equals to 2। मैं बोलता हूँ कि इसका आप फीजिबल रीजन शेड करो तो फीजिबल रीजन वो रीजन होता है जो दी गई सारी कंडीशंस को एक साथ इकट्ठा मीट कर रहा हो। अब यहाँ पर कितनी कंडीशन दी है? यहाँ पर दो कंडीशंस दी हैं। तो ऐसा रीजन क्या मैं बना सकता हूँ जो दोनों बातों को एक ही वक्त पर एक ही साथ पूरा कर रहा हो? बना सकता हूँ ना। मैं अपने पास एक्स एक्सेस और वाई एक्सेस बनाता हूँ। ये एक्स एक्सेस है, ये वाई एक्सेस है। एक्स is greater than और is equals to 2, y is greater than और is equals to 3, और ये रीजन शेड कर देते हैं। कहाँ तक शेड करेंगे उसकी कोई लिमिट नहीं है। हमारे पास दो कंडीशंस थी कि y जो है वो 3 या 3 से ज़्यादा होगा, दूसरी कंडीशन थी कि x जो है वो 2 या 2 से ज़्यादा होगा, लेकिन कहाँ तक होगा ये नहीं बताया था। तो इसका मतलब ये भी फीजिबल रीजन है, क्योंकि ये एक ऐसा रीजन है जो बताई गई सारी कंडीशंस को मीट कर कर बना है। लेकिन इस फीजिबल रीजन को जो है ना, इस फीजिबल रीजन को हम कहेंगे अनबाउंडेड feasible region. Unbounded इसलिए क्योंकि ये दो साइड से ओपन है। क्या एक साइड से ओपन होगा तो वो अनबाउंडेड फीजिबल रीजन कहलाएगा? हाँ कहलाएगा। ठीक है, चारों तरफ तीनों तरफ बाउंड्री अगर है तो वो बाउंडेड फीजिबल रीजन, अगर किसी भी एक तरफ बाउंड्री नहीं है तो वो अनबाउंडेड फीजिबल रीजन कहलाएगा। सही है, सही है ना? ठीक है, ये अनबाउंडेड फीजिबल रीजन है क्योंकि दो तरफ तो लिमिट्स है लेकिन दो तरफ कोई भी लिमिट नहीं है। अच्छा, अगर आपसे ये बोला जाए कि एक कंडीशन है x is less than और is equal to three, दूसरी कंडीशन है x is greater than और is equals to six, क्या इसका फीजिबल रीजन बन सकता है? बनाओ फीजिबल रीजन,
बने होता है।
बन सकता है। फीजिबल रीजन की डेफिनेशन क्या होती है? फीजिबल रीजन की डेफिनेशन होती है कि एक ऐसा एरिया शेड किया हुआ हो मैंने जिसमें सारी बातें एक ही वक्त इकट्ठा एक ही टाइम पर पूरी हो रही हों। अगर मैं ये कहता हूँ कि यार ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस हो गया, ये वाई एक्सिस हो गया, ये वन है, टू है, थ्री है, ठीक है, फोर है, फाइव है, सिक्स है। वालेकुम सलाम। सैटरडे। अगर x की वैल्यूज़ वन टू थ्री फोर five six हैं और यहाँ पर ये x is less than और is equal to three है और यहाँ पर x is greater than और is equals to six है, तो क्या मैं फीजिबल रीजन बना सकता हूँ? मैं बीच वाला एरिया अगर एम्प्टी रखूँ, एक्स यहाँ पर थ्री है उससे लेफ्ट साइड वाला एरिया शेड कर दूँ और एक्स यहाँ पर सिक्स है उसके बाद वाला एरिया शेड कर दूँ, ऐसा नहीं कर सकता?
नहीं सर।
कर सकता हूँ?
लेकिन फीजिबल रीजन तो नहीं बनाएगा ना।
वो फीजिबल रीजन नहीं कहलाएगा। देखो फीजिबल रीजन एक ऐसा रीजन आपको शेड करना होता है जिसमें सारी बातें पूरी हो रही हों। सारी बातें पूरी होने का मतलब ये कि अगर मैं इसको शेड कर देता हूँ ना तो यहाँ पर x की वैल्यू सिक्स से ज़्यादा होगी, लेकिन x की वैल्यू थ्री से कम नहीं होगी। मुझे वो एरिया शेड करना होता है जिस पे दी गई सारी बातें इकट्ठा एक साथ एक ही वक्त पर पूरे रीजन में मीट हो रही हों। अगर ये एक ऐसा रीजन होता जहाँ पर x की वैल्यू जो है वो छः से ज़्यादा भी होती और तीन से कम भी होती तो ये फीजेबल रीजन होता। ठीक है? अदरवाइज़ ये फीजेबल रीजन नहीं होगा। अदरवाइज़ ये फीजेबल रीजन नहीं होगा। ठीक है? चैप्टर वन पर कौन बैठा है? भाई समझाओ इसको। Chapter four chapter four chapter four ठीक है? फीजेबल रीजन के लिए ये बात ज़रूरी है कि दी गई सारी कंडीशंस मीट हो रही हों। तो अगर इस स्पेसिफिक सवाल में ये कहा जाएगा कि फीजेबल रीजन बनाओ या फीजेबल रीजन बन सकता है या नहीं तो आंसर होगा नो फीजेबल रीजन कोई फीजेबल रीजन नहीं बन सकता। सही है? अच्छा अब अगली चीज़ पर आते हैं। आपने स्ट्रेट लाइन के सवालों में y is equals to x, y is equals to x, y is equals to x पढ़ा था। Y is equals to x अगर एक स्ट्रेट लाइन है, क्या ये स्ट्रेट लाइन है या क्वाड्रेटिक इक्वेशन है? कैसे पता चला? हम्म? इस पे x की पावर जो है वो वन तक जा रही है। सही है? इसका m कितना होगा? वन। इसका c कितना होगा? ज़ीरो। C zero क्यों होगा? देखो y is equals to x को मैं यूँ लिख सकता हूँ ना, y is equals to one x plus zero, और इसको अगर मैं कंपेयर करूँ y is equals to m x plus c से, तो m जो है वो वन आ रहा है और c जो है ना वो ज़ीरो आ रहा है, है ना? तो अगर m one आ रहा है और c zero आ रहा है तो इसका मतलब ये हो गया कि भाई इस specific y is equals to x की लाइन का, y is equals to x की लाइन का जो m है वो वन है और जो c है वो ज़ीरो है। C zero होने का मतलब क्या है कि ये लाइन कहाँ से गुजरेगी? ओरिजिन से गुजरेगी। अगर मैं x और y axis बना दूं, ये हमारे पास x axis है, ये हमारे पास y axis है, अगर मैं यूँ इस लाइन को बना दूँ, ये कहलाती है y is equals to x की लाइन। ये ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से भी गुजरती है, फिर ये वन कॉमा वन से गुजरती है, फिर ये लाइन टू कॉमा टू से गुजरती है, फिर ये लाइन थ्री कॉमा थ्री से गुजरती है। यानी कि हर उस पॉइंट से गुजरती है जहाँ पर x की वैल्यू y के बराबर है और y की वैल्यू x के बराबर है, वहाँ वहाँ से ये गुजरती हुई जाती है। दूसरी बात यह कि ये ओरिजिन से इसलिए गुजरी क्योंकि इसका सी ज़ीरो था। एम वन होने का क्या मतलब था?
तो ग्रेडियंट
अगर x, अगर x एक से इंक्रीज होगा तो y एक से इंक्रीज होगा या ग्रेडियंट के अमाउंट से इंक्रीज होगा, और ऐसा ही हो रहा है zero comma zero, one comma one, two comma two, three comma three, ठीक है।
वाई
तो ये y is equals to x की लाइन है। लेकिन अगर मैं आपको ये बोलूं कि मुझे y is less than और is equals to x, y is less than और is equals to x, y is less than और is equals to x वाला एरिया शेड कर कर दो, y is less than और is equals to x वाला एरिया शेड कर कर दो, तो अब मैं इस लाइन के ऊपर वाला एरिया शेड करूंगा या इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करूंगा? इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करूंगा। देखो अगर मैं इस लाइन को बनाता हूँ, अगर लिखा हुआ है ना y is less than और is equals to x, तो मैं इस पर्टिकुलर लाइन के नीचे वाला एरिया जो है ना उसको शेड करूँगा। जब हम y is equals to x की लाइन बनाते हैं तो उस y is equals to x की लाइन जो हम बनाते हैं उसके नीचे वाला एरिया जो है वहाँ पर y is less than और is equals to x, वहाँ पर जो आपकी, अ, y की वैल्यू होती है वो x की वैल्यू के बराबर या उससे कम होती है, ठीक है। क्यों? देखो फॉर एग्जांपल लेट से ऊपर वाला ये जो ग्राफ है ये वन होगा, यहाँ पर x, यहाँ पर एक्स टू होगा, यहाँ पर एक्स थ्री होगा, ये वन होगा, ये टू होगा, यहाँ पर थ्री होगा। अब लेट से मैं एक पॉइंट मार्क करता हूँ ए और एक पॉइंट मार्क करता हूँ बी। ए के कोऑर्डिनेट्स बताओ, ए होगा टू कॉमा वन और बी क्या होगा थ्री कॉमा वन। तो क्या y is less than और is equals to x, क्या जो y की वैल्यू है वो x की वैल्यू से कम या उसके बराबर है? ऐसा है, ऐसा है ना, ठीक है।
तो इसका मतलब ये हो गया कि हमारे पास कभी भी अगर y is less than और is equal to x वाला एरिया शेड करने को आएगा जो, जो तो जो y is equals to x की लाइन होगी, एरिया उस लाइन के नीचे शेड होगा, एरिया उस लाइन के ऊपर शेड नहीं होगा, एरिया उस लाइन के नीचे शेड होगा। सही है। Y is less than और is equals to x का मतलब ये है कि जो आपकी y is equals to x की लाइन है उसके नीचे वाला एरिया शेड करोगे, उसके नीचे y की वैल्यू हमेशा x की वैल्यू या उससे कम होगी। इसी तरह से अगर आपको बोला जाए y is greater than और is equals to x, y is greater than और is equals to x, y is greater than और is equals to x, तो क्या करोगे?
ऊपर वाला करेंगे
तो हमने जो लाइन बनाई है हम उसके ऊपर वाला एरिया शेड करेंगे, यानी कि पहले वाले केस में तो नीचे वाला एरिया शेड किया था, दूसरे वाले केस में हम जो एरिया शेड करेंगे वो लाइन के ऊपर वाला एरिया होगा। ऊपर वाला एरिया इसलिए होगा क्योंकि ऊपर वाले एरिया में हमेशा क्या होगा कि जो y की वैल्यू होगी वो x की वैल्यू के बराबर या उससे ज़्यादा होगी।
ज़्यादा होगा।
मिसाल के तौर पर आप कोई पॉइंट मार्क कर लो, लेट से हम ये वाला पॉइंट मार्क कर लेते हैं सी, या ये वाला पॉइंट मार्क कर लेते हैं डी। सी पॉइंट के कोऑर्डिनेट्स बताओ,
Two comma one.
नहीं वन कॉमा टू ना, पहले x की वैल्यू लिखते हैं।
हाँ वन कॉमा टू।
डी के कोऑर्डिनेट्स बताओ One comma three.
One comma three.
तो देखो जो y की वैल्यू है वो x की वैल्यू के बराबर या उससे ज़्यादा ही है, उससे कम नहीं है। ठीक है, इसमें कोई मसला? सही है। अच्छा, अब अगली बात, क्या आप लोगों ने यूँ तो याद नहीं रखा कि लेस देन का साइन होगा तो जो लाइन बनाएंगे उसके नीचे वाला एरिया शेड होगा और ग्रेटर देन का साइन होगा तो जो लाइन बनाएंगे उसके ऊपर वाला एरिया शेड होगा?
यही है।
तुमने ऐसे ही याद रखा?
अभी तक तो यही बताया आपने।
नहीं, मैंने तो ये नहीं बताया। मैंने बोला y is less than और is equal to x का क्या एरिया होगा, ये थोड़ी बताया लेस देन का साइन होगा तो नीचे वाला एरिया शेड होगा।
या यही है।
किया ये, हाँ ये बोलो ना। ठीक है, देखो आपको सवाल को लॉजिकली देखना होगा। अगर पहली वाली कंडीशन लिखी हुई है ना, y is less than और is equals to x, तो वो कह रहा है कि जो y की वैल्यू है वो x की वैल्यू से कम या उसके बराबर है। इसका मतलब x की वैल्यू y से ज़्यादा या उसके बराबर है।
है ना? क्या बताओ,
या तो x की वैल्यू y से ज़्यादा है या उसके बराबर है।
अगर y की वैल्यू x से कम या उसके बराबर है तो x की वैल्यू y से ज़्यादा या उसके बराबर है।
ज़्यादा है या उसके बराबर।
तो क्या मैं इसको यूँ नहीं लिख सकता? इसको लिखने का एक और तरीका ये भी तो हो सकता है, x is greater than और is equal to y।
जिसकी तरफ मूव हो गया ना उसकी तरफ शेडिंग
नहीं, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है, ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है।
देखें ज़रा।
देखो y is less than और is equals to x, यानी कि y की वैल्यू x की वैल्यू से कम या उसके बराबर है। इसको लिखने का ये तरीका भी है, x is greater than और is equals to y, यानी कि x की जो वैल्यू है वो y से ज़्यादा या उसके बराबर है, ऐसा भी लिखा जा सकता है। या y is greater than और is equals to x जो है इसको यूँ भी लिखा जा सकता है। कैसे लिखेंगे इसको? x is less than और is equals to y। इस केस में एरिया कैसा शेड होगा?
ग्रीन कलर से जो
ग्रीन कलर से, जो इस केस का होगा। और इस केस में एरिया कैसा शेड होगा दूसरे वाले केस में?
येलो वाला।
ऐसा जैसे येलो वाला ये वाला एरिया शेड हुआ है। ये दोनों बातें सेम है, ये दोनों बातें सेम है, ठीक है। इसमें कोई मसला? पिक्चर ले लो ताकि मैं स्क्रॉल डाउन करूं, सही है। अच्छा, अब देखो अगर मैं बोलता हूँ y is equals to four x plus eight, क्या ये स्ट्रेट लाइन है? इसका m कितना है, c कितना है? 8। अगर इसको मैं कंपेयर करता हूँ y is equals to m x plus c से, तो जो m है ना वो 4 है और c जो है ना वो 8 है, ठीक है। जो m है वो 4 है और जो c है वो 8 है। अच्छा, अगर मैं यहाँ पर ये x axis है, ये y axis है, अगर मैं क्या करूं कि मैं इसका ग्राफ बनाऊं, लेट से ये, ये है, अ, 4 8 12 16, ठीक है।
एक, दो, तीन। ये लाइन जो है वो एट से गुजरेगी। एक पॉइंट इसका होगा ज़ीरो कॉमा एट। अगला पॉइंट क्या होगा? वन कॉमा ट्वेल्व नहीं होगा।
One comma
एम अगर फोर है तो उसका मतलब ये है कि अगर एक्स एक से इंक्रीज होगा तो वाई जो है वो चार से इंक्रीज होगा।
चार से
उससे अगला पॉइंट क्या होगा?
One comma six two comma sixteen
टू कॉमा सिक्सटीन। उससे अगला पॉइंट क्या होगा?
three comma twenty
Three comma twenty. Upward sloping line होगी,
upward होगी।
यानी कि ये वन कॉमा ट्वेल्व से भी गुजरेगी, फिर ये टू कॉमा सिक्सटीन से भी गुजरेगी, फिर ये थ्री कॉमा ट्वेंटी से भी गुजरेगी। रफली इस तरह की लाइन होगी, है ना। ये जो मैंने पॉइंट्स मेंशन करे हैं ये इस लाइन के ऊपर हैं, नीचे हैं, या इस लाइन पर हैं?
इस लाइन पर
पर हैं, ठीक है ना। ऊपर तो नहीं है, नीचे तो नहीं है, कहाँ है?
लाइन पर
पर है, ठीक है ना। अब अगर आपको बोला जाए, देखो यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, क्या बोला जा रहा है उर्दू में, क्या बोला जा रहा है? उर्दू वाला पढ़ो।
के बराबर
Y जो है वो फोर एक्स प्लस एट के बराबर है, y जो है वो फोर एक्स प्लस एट के बराबर है।
बराबर है। बराबर
X की कुछ वैल्यूज़ लेते हैं, x की वैल्यू ले लेते हैं ज़ीरो, वन, टू, थ्री। तो y की वैल्यू कैसे आएंगी?
चार प्लस कर
आप x की जगह ज़ीरो डाल दोगे तो एट आएगा, फिर ट्वेल्व आएगा, फिर सिक्सटीन आएगा, फिर ट्वेंटी। क्या x और y एक दूसरे के बराबर है? नहीं है बराबर। तो फिर y किसके बराबर है?
फोर एक्स के बराबर।
हाँ, y जो है वो फोर एक्स प्लस एट के बराबर है, y x के बराबर नहीं है। Y जो है वो x के बराबर नहीं है, y x के बराबर नहीं है, y फोर एक्स प्लस एट के बराबर है। Y जो है वो फोर एक्स प्लस एट के बराबर है, यानी कि जो x की वैल्यू होती है, y की वैल्यू जो है वो x की वैल्यू को फोर से पहले मल्टीप्लाई करो और फिर उसमें एट करो और फिर जो बनता है उसके बराबर होती है। अब अगर मैं तुमसे बोलूँ वो एरिया शेड करो जहाँ पर y is less than और is equals to four x plus eight, तो इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करोगे या ऊपर वाला?
नीचे वाला।
पक्का? अगर लिखा हुआ है y is less than और is equals to four x plus eight, तो मैं इस पर्टिकुलर लाइन के नीचे वाला एरिया जो है उसको शेड करूँगा, ठीक है। अगर लिखा हुआ है y is less than और is equals to four x plus eight, तो मैं इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करूँगा। लेकिन अगर लिखा हुआ हो y is greater than और is equals to four x plus eight, तो मैं इस पर्टिकुलर लाइन के ऊपर वाला एरिया शेड करूँगा।
सही है। अब नीचे वाले एरिया से एक पॉइंट ले लेते हैं, लेट से कि ये वाला पॉइंट ए, ए पॉइंट क्या है? वन कॉमा Four.
Four.
ये एक और पॉइंट ले लेते हैं, लेट से ये वाला पॉइंट ले लेते हैं, बी पॉइंट क्या है?
Two four.
अब बताओ ये इस कंडीशन को कैसे मीट कर रहा है, यानी कि ये जो कंडीशन थी y की वैल्यू जो है वो फोर एक्स प्लस एट की वैल्यू से कम होगी।
Four x plus eight value आएगा और y four होगा तो y कम है और x ज़्यादा है। दूसरा बॉक्स है।
देखो ए पॉइंट पर, ए पॉइंट पर x कितना है?
One.
ए पॉइंट पर x जो है वो वन है, और ए पॉइंट पर y कितना है?
Four.
Y four है। हमने वो एरिया शेड किया है जहां पर y की वैल्यू किससे, हाँ इसको बोलने दो ना यार, किससे कम है?
X. Four x plus eight Four x plus eight.
हाँ फोर एक्स प्लस एट से कम है। हमने वो एरिया शेड किया जहां पर y की वैल्यू कम है, किससे कम है?
Four x plus eight.
x से कम है? नहीं, x से कम नहीं है, फोर एक्स प्लस एट से कम है। देखो अगर ये x की वैल्यू वन है ना a पर, फोर एक्स प्लस एट की वैल्यू जो होगी वहाँ पर वो होगी four multiplied by one plus eight यानी कि ट्वेल्व। तो क्या y की वैल्यू यानी कि four, four x plus eight की वैल्यू यानी कि ट्वेल्व से कम है? देखो आपने कंपेयर जो है ना वो एक और चार को नहीं करना, हमने वो एरिया शेड किया है जहां पर फोर एक्स प्लस एट यानी कि बारह और चार, इन दो को कंपेयर करना है, तो चार जो है वो बारह से कम है, ठीक है। इसी तरह से अगर पॉइंट बी देखते हो तो पॉइंट बी जो है ना उस पर क्या है, x कितना टू, y कितना है फोर। सर यहाँ पे तो y जो है वो x से ज़्यादा आ रहा है, तो आने दो। हमने तो वो एरिया शेड किया है जहाँ पर y की value four x plus eight, four x plus eight का मतलब है four into two plus eight यानी कि सोलह से कम होगी। तो बिल्कुल ऐसा ही है, फोर एक्स प्लस एट यानी कि सोलह से y की वैल्यू जो है वो फोर जो है वो कम है, ठीक है। ये चीज़ ख्याल रखो कि किस चीज़ से कम करने का बोल रहा है। वो ये कह रहा है कि y की value four x plus eight से कम होगी। इसी तरह से जो ऊपर वाला एरिया है उसमें एक पॉइंट पिक कर लेते हैं, लेट से ये वाला पॉइंट पिक कर लेते हैं सी। सी के कोऑर्डिनेट्स क्या होंगे?
One comma
यानी कि सी पॉइंट पर एक्स जो है वो वन होगा और वाई जो है वो सिक्सटीन होगा। अब फोर एक्स प्लस एट बताओ, फोर एक्स प्लस एट कितना बनता है? फोर इंटू वन प्लस आठ यानी कि बारह। अब इसको और इसको कंपेयर करो तो देखो तुम्हारी जो y की वैल्यू है वो फोर एक्स प्लस एट की वैल्यू से ज़्यादा है, यही वो कहना चाह रहा था। ठीक है, कोई मसला इसमें नहीं है? कोई मसला? अब एक फीजिबल रीजन शेड करते हैं। देखो अगर मैं तुम्हें बोलूँ y is less than और is equals to four x plus eight, x is less than और is equals to ten, y is greater than और is equals to two. वो एरिया शेड करो जहाँ पर y की वैल्यू जो है वो फोर एक्स प्लस एट से कम हो, y x की वैल्यू जो है वो टेन से कम हो और y की वैल्यू जो है वो टू या टू से ज़्यादा हो। वो एरिया शेड करना है, यानी कि फीजिबल रीजन की बात हो रही है। अगर हम फीजिबल रीजन शेड करते हैं तो हमने ये एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाया, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। फोर एक्स प्लस एट इस तरह से होगा, अपवर्ड स्लोपिंग लाइन होगी। अपवर्ड स्लोपिंग इसलिए लाइन होगी क्योंकि
ग्रेडियंट पॉजिटिव
हाँ ग्रेडियंट जो है वो फोर है, एम एम फोर है। एम फोर होने का मतलब ये है कि अगर एक्स एक्स से इंक्रीज़ होगा तो वाई फोर से इंक्रीज़ होगा और सी जो है वो एट है। ठीक है ना। एक्स is less than और is equals to ten, late से यहाँ पर एक्स की वैल्यू टेन आ रही है, एक्स is less than और is equals to ten यानी कि इसके लेफ्ट साइड पर हो गया। Y is greater than और is equals to two, late से ये y is equals to two की लाइन है, ग्रेटर देन और इज इक्वल्स टू टू यानी कि इसके ऊपर वाला एरिया, यानी कि मेरा जो फीजिबल रीजन होगा वो क्या होगा बताओ? क्या ये मेरा फीजिबल रीजन होगा? क्या ये टेन वाली लाइन से लेफ्ट साइड पर, टू वाली लाइन के ऊपर और y is less than और is equals to four x plus eight वाली लाइन के नीचे है?
यस वो थोड़ा सा एरिया बचा है।
थोड़ा सा एरिया बच गया है,
हाँ, वो
इसको क्या करूं, शेड कर दूं?
हाँ, सही करेंगे। अरे ये नहीं एक तो ऊपर में थोड़ा सा
नहीं करेंगे, करेंगे, करेंगे,
Y greater than two
कर देते हैं,
करेंगे ये।
क्योंकि उसने बोला था y is greater than और is equals to to, तो वो बात तो इस एरिया में भी पूरी हो रही है। X is less than और is equals to ten, वो बात भी पूरी हो रही है, और y is less than और is equals to four x plus eight, ये बात भी पूरी हो रही है, तो पूरा एरिया शेड होगा। और ये वाला, ये वाला एरिया ये क्या कहलाएगा हमारा? बाउंडेड, बाउंडेड फीजिबल रीजन कहलाएगा। ठीक है, कोई मसला?
कौन सी आगे? लाइन को तो शेड नहीं किया, एरिया को किया, एक ही बात नहीं है।
बेहतर है ना।
देखो कंडीशन क्या थी, y जो है वो टू या टू से ज़्यादा होगा, उस एरिया में टू से ज़्यादा है y, x जो है वो टेन या टेन से कम होगा है, और y जो है वो फोर एक्स प्लस एट से कम होगा उस लाइन के भी नीचे। तो बातें सारी पूरी हो रही हैं तो शेड करेंगे ना, क्यों नहीं करें, करेंगे ना, ठीक है ना। तो इसीलिए शेड किया है और ये बाउंडेड फीजिबल रीजन होगा, सही है, ये बाउंडेड फीजिबल रीजन होगा, इसमें कोई मसला? अच्छा, अगर ये सवाल इस तरह से आया हुआ हो, y minus four x minus eight less than और is equals to zero, ten greater than और is equals to x, two greater than और is equals to Y,
form में कर देंगे पहले।
तो एक ही बात है ना, दोनों सवाल सेम है, ठीक है ना। अगर हम इसको इस ऊपर वाली फॉर्म में ले आएँ तो लेकर आ सकते हैं, एक ही बात है। ऐसा भी हो सकता है कि यूँ सवाल इस तरह से दिया हुआ, सही है। अगर आप लेट माइनस फोर एक्स और माइनस एट को राइट साइड पर जा, लेकर जाओगे तो वो फोर एक्स प्लस एट बन जाएगा। नीचे जो है वो टेन ग्रेटर देन और is equals to x लिखा हुआ है, उसको एक्स is less than और is equals to ten भी लिख सकते हैं। और इसी तरह से टू is greater than और is equals to Y लिखा हुआ है, उसको वाई is less than और is equals to, अच्छा ये आखिरी वाला मैंने गलत बनाया हुआ है ना, इसको यूँ लिखना पड़ेगा, ठीक है। जब हम लेफ्ट पे लेकर आएंगे तो वो सही हो जाएगा। अच्छा, इसके अलावा linear programming में ये रूल आपको पता होना चाहिए कि लेट से अगर लिखा हुआ है minus y is less than और is equals to minus ten या minus, minus five y is less than और is equals to minus ten, तो वाई कितना होगा,
Y greater than greater equals to y
Two y y equal to two
greater than और इक्वल्स टू या less than?
Greater equals to Y less than
Less than. अगर इनइक्वालिटीज़ के केस में हम मल्टीप्लिकेशन या डिवीजन करते हैं ना, तो इनइक्वालिटी का साइन रिवर्स होता है। देखो जब ये माइनस फाइव राइट साइड पर आने का मतलब क्या है, राइट साइड पर आने का मतलब ये कि दोनों साइड्स को माइनस फाइव से डिवाइड कर रहे हैं हम। अगर इनइक्वालिटीज़ के केस में, इनइक्वालिटीज़ के केस में आप माइनस के साइन से मल्टीप्लाई या डिवाइड करोगे तो साइन ऑफ इनइक्वालिटी रिवर्स हो जाएगा। लेस देन है तो ग्रेटर देन हो जाएगा, ग्रेटर देन है तो लेस देन हो जाएगा। तो अगर दोनों साइड्स को मैं माइनस फाइव से डिवाइड करता हूँ, minus five y divided by minus five is y, minus ten divided by minus five is two, और ये साइन अगर लेस देन का था तो अब ग्रेटर देन का बन जाएगा, सही है। ये साइन अगर लेस देन का था तो ये ग्रेटर देन का बन जाएगा।
माइनस में अगर पावर होगी तो।
अगर माइनस से दोनों साइड्स को माइनस, अ, से डिवाइड या मल्टीप्लाई करोगे तो जो साइन ऑफ इनइक्वालिटी है वो रिवर्स हो जाएगा, वो चेंज हो जाएगा, सही है।
अच्छा, अगर लेट से आपके पास लिखा हुआ y is less than और is equals to x, y is less than और is equals to x, क्या करेंगे? ये हमारे पास x axis है और ये y axis है, ये y is equals to x की लाइन है, है ना, इसके नीचे वाला एरिया शेड होगा।
Yes sir.
अभी ये देखी थी ना एग्जाम्पल,
Yes.
इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है minus y is greater than और is equals to minus x, हाँ या नहीं?
Yes.
दोनों साइड्स को अगर माइनस से मल्टीप्लाई कर दें तो साइन ऑफ इनइक्वलिटी चेंज हो जाएगा। तो अगर आपके पास कभी भी minus y is greater than और is equals to x लिखा हुआ आ रहा हो, आपने अगर इसका फीजिबल रीजन शेड करना है तो पहले दोनों साइड्स को माइनस से मल्टीप्लाई करोगे। Minus minus y into y कितना होगा, y, minus x into x कितना होगा, minus x into minus plus x, और इनइक्वलिटी का साइन क्या हो जाएगा, रिवर्स। तो इसको आप फिर लाइन बनाओगे और उसके नीचे वाला एरिया शेड कर दोगे। या फिर ऐसा भी हो सकता था कि इस सवाल को ऐसे, इस सवाल को ऐसे भी लिख कर दिया हुआ हो, x is greater than और is equals to Y, एक ही बात है ना, y is less than और is equals to x और x is greater than और is equals to Y, एक ही बात है। तो अगर इस तरह से सवाल दिया हुआ होगा तो आप क्या करोगे, पहले इसको y is less than और is equals to x वाली फॉर्म में ले आओगे और अगेन आप शेडिंग करोगे तो सेम रीजन शेड होगा। यानी कि ये सिंपल सा सवाल y is less than और is equals to x ऐसे भी मोल्ड किया जा सकता है। तो आप दोनों साइड्स को माइनस से मल्टीप्लाई कर दोगे, जब वो y is less than और is equals to x हो जाएगा तो आप एरिया शेड कर दोगे। या ऐसा भी हो सकता है x की जगह y और y की जगह पे x हो, या ऐसा भी हो सकता है कि दोनों बातें की हुई हों। दोनों बातें करने का मतलब ये है कि यही सवाल जो है ना, ये लिखा हुआ आपके पास माइनस एक्स लेस देन और is equals to minus y. क्या करोगे, सबसे पहले तो माइनस अच्छा नहीं लगता कभी भी हमें, तो दोनों साइड्स को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे। जब हम दोनों साइड्स को माइनस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा x is greater than और is equals to Y,
वापस पुरानी फॉर्म में जाएंगे।
और फिर हम y को सब्जेक्ट बनाने के लिए या लेफ्ट पे लेकर जाएंगे, तो लेफ्ट पर जब लेकर जाएंगे तो y is less than और is equals to x हो जाएगा, और जब y is less than और is equals to x हो जाएगा तो सेम डायग्राम बन जाएगा। ठीक है, यानी कि, यानी कि अब मैं ये एक चीज़ आप लोगों को एक टिप दे देता हूँ। देखो कभी भी लेस देन और इज इक्वल्स टू का साइन होना, तो जो भी आपने लाइन बनाई है उसके नीचे वाला एरिया शेड होगा। ग्रेटर देन और इज इक्वल्स टू का साइन हो तो जो भी आपने लाइन बनाई है उसके ऊपर वाला एरिया शेड होगा, provided y left hand side पर हो एंड पॉजिटिव हो। अगर y, y जो है y, y left hand side पर है इनइक्वलिटीज़ के और y की जो वैल्यू है वो पॉजिटिव है, नेगेटिव नहीं है, तो आप सवाल में लेस देन का साइन देखो तो नीचे वाला एरिया शेड कर देना, ग्रेटर देन का साइन देखो तो ऊपर वाला एरिया शेड कर देना। ठीक है, देखो केस नंबर वन जो था बिल्कुल ही शुरू में, इसमें y कहाँ है
लेफ्ट हैंड साइड पे
और पॉजिटिव है, तो लेस देन और इक्वल्स टू का साइन देखा ना, तो आपने लाइन बनाई y is equals to x की, उसके नीचे वाला एरिया शेड कर दिया।
पॉजिटिव है।
दूसरे वाले केस में y कहाँ है,
लेफ्ट हैंड साइड पे नहीं, नेगेटिव है।
लेकिन क्या पॉजिटिव है? नहीं है, तो उसको पॉजिटिव किया, क्या बन गया y is less than और इज इक्वल्स टू एक्स, तो जो लाइन थी उसके नीचे वाला एरिया शेड कर दिया। तीसरे वाले केस में क्या है, या चलो ये तीसरे वाला केस कहाँ गया, ये था x is greater than और इज इक्वल्स टू वाई, तो इसमें y पॉजिटिव तो है लेकिन लेफ्ट हैंड साइड पर नहीं है, उसको लेफ्ट हैंड साइड पर लेकर आया, फिर हमने शेड कर दिया। और अगर दोनों चीज़ें में मसला है तो पहले माइनस से मल्टीप्लाई किया और फिर उसको लेफ्ट हैंड साइड पर लेकर आए और फिर शेड कर दिया। तो लेस देन का साइन हो, आप जो भी लाइन बना रहे हो उसके नीचे वाला, और ग्रेटर देन के साइन पर उसके ऊपर वाला एरिया शेड होगा, प्रोवाइडेड के वाई लेफ्ट हैंड साइड पर हो एंड वाई पॉजिटिव हो। ये दो कंडीशंस अगर मीट हो रही हैं तो आपको आगे किसी चीज़ की फिक्र नहीं करने की ज़रूरत, आप डायरेक्टली अपना आंसर लिख लोगे। सही है, कोई मसला? अच्छा जी, ये प्रॉपर्टी लिख ली ना, पिक्चर भी ले लो ताकि मैं स्क्रॉल डाउन करूं। Y लेफ्ट हैंड साइड पर हो एंड वाई पॉजिटिव हो, y लेफ्ट हैंड साइड पर हो एंड वाई पॉजिटिव हो।
सर ऊपर करते हैं उसके लिए नहीं।
पूरा शुरू से
नहीं नहीं, उसके ऊपर लेता हूँ।
बस
थोड़ा और
घर तक ना पहुंचे हम तुम्हारे,
और यहाँ
बस भाई।
आप नीचे रहेगा ना।
अच्छा अब क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। आप लोगों के पास वो हैंड आउट पड़ा हुआ है ना, उसमें देखो linear programming के नाम से एक पेज आ रहा होगा। Linear programming के कोई दस बारह सवाल आ रहे हैं,
है
दस है ना, सही है। इसमें से सेवन एट नाइन तीन क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर बोर्ड पे लिखे हैं, इसको हम जल्दी से सॉल्व करते हैं, ठीक है। क्या दिखा रहे हो भाई, क्लास चल रही है। Question number nine, question number nine, question number nine, ठीक है। अच्छा ये सारे आईकेप के पास पेपर के क्वेश्चंस हैं, देखो साथ में ऑटम दो हज़ार तेरह क्वेश्चन फोर भी लिखा हुआ है। और आप लोग कारी मोहम्मद अवैस की बुक्स ले आए यार, उर्दू बाज़ार से ले लो या अल जामिया से ले लो, कॉमर्स बुक पॉइंट से ले लो, लेकिन ये कि या नीचे ऑर्डर लिखवा दो, बोलो भाई ये किताबें चाहिए आप ले आओ, ठीक है ना। लेकिन काइंडली अब अगली क्लास में ले आओ, मैं तीन चार क्लासेस हो गई ना अब तो, कितने दस पंद्रह दिन हो गए, पंद्रह दिन हो गए ना हमारी पहली क्लास को, तो फिर काइंडली यार अब आप बुक्स अरेंज करो ताकि हम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करें। अब ये पहला क्वेश्चन है आपके पास जो हम कर रहे हैं, ये ऑटम दो हज़ार तेरह क्वेश्चन फोर बी का मतलब ये है कि आईकेप के पास पेपर का क्वेश्चन है। जब आईकेप अपने पास पेपर्स इशू करता था तब का सवाल है और तब का क्वेश्चन फोर का भी है। इसके is feasible region for the following set of inequalities, आपको कुछ इनइक्वलिटीज़ या कंस्ट्रेंट्स दिए हुए हैं जिसका आपने फीजिबल रीजन बनाना है। X is less than और is equals to five, x is less than और is equals to five का क्या मतलब है, जहाँ पर, जहाँ पर आपके x की वैल्यू फाइव या फाइव से कम होगी उसकी बात कर रहा है। Y is greater than और is equals to to, जहाँ पर y की वैल्यू टू है उससे ऊपर की बात कर रहा है। X plus y is less than और is equals to eight, x plus y is less than और is equals to eight, एक ऐसी लाइन जो x plus y is less than और is equals to eight के बराबर हो, उसके नीचे की बात कर रहा है। अब जब ये इस तरह से सवाल देना तो आप पहले तो इसको इक्वल्स टू में कन्वर्ट कर देना, यानी कि आप लिखना x plus y is equals to eight, फिर इसको आप लिख सकते हो y is equals to minus x plus eight, और इसको अगर आप कंपेयर करते हो y is equals to m x plus c से, तो इस लाइन का m जो है वो कितना होगा माइनस वन, और एट सी कितना होगा एट।
तो माइनस वन ग्रेडियंट है, यानी कि डाउनवर्ड स्लोपिंग लाइन होगी, और एट यानी कि तकरीबन एट यहाँ पर आ रहा होगा, क्योंकि ये टू है ना, अगर ये टू है तो फोर सिक्स एट तकरीबन तकरीबन, और डाउनवर्ड स्लोपिंग लाइन होगी, डाउनवर्ड स्लोपिंग लाइन होगी क्योंकि एम क्या है, नेगेटिव है, तो लाइन कुछ इस तरह से बन सकती है, ठीक है। और x plus y is less than और is equals to eight में y जो है वो लेफ्ट हैंड साइड पर है और पॉजिटिव है, लेस देन का साइन है, तो इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड होना चाहिए, ठीक है। हमें तीन चीज़ों का ख्याल रखना है। क्या तीन चीज़ें हैं? एक तो ये जो लाइन बनाई है हमने, इसके नीचे वाला एरिया शेड होगा। दूसरा जो आपके पास y is greater than और is equals to to की लाइन है, यानी कि उसके ऊपर वाला एरिया शेड होगा। और तीसरा x is less than और is equals to five, यानी कि जहाँ पर x की वैल्यू फाइव है उससे लेफ्ट हैंड वाला एरिया शेड होगा, यानी कि आपका ये पर्टिकुलर एरिया शेड हो रहा होगा, ये वाला पर्टिकुलर एरिया शेड हो रहा होगा, ठीक है। और ये बाउंडेड फीजेबल रीजन होगा या अनबाउंडेड फीजेबल रीजन होगा? अनबाउंडेड फीजेबल रीजन होगा क्योंकि इसमें एक साइड पर जो है वो कोई भी बॉर्डर नहीं है। अच्छा देखो, जो x plus y is less than और is equals to eight लिखा है ना, x plus y is less than और is equals to eight लिखा है, उसको हमने क्या किया, पहले x plus y is equals to eight यानी कि इक्वल्स टू में कन्वर्ट किया, इक्वालिटी में कन्वर्ट किया। फिर हमने जो है उसको y is equals to m x plus c में लेकर आए, हमने m देखा, c देखा और फिर हमने वो लाइन बनाई और उसके नीचे वाला एरिया जो है वो उसको शेड कर दिया। तो एक मेथड तो ये होता है, एक मेथड तो ये होता है कि जिसमें आप जो लाइन है उसका m और c ढूंढते हो और फिर उसको स्केच कर लेते हो और एरिया शेड कर लेते हो। दूसरा जो मेथड होता है, मेथड नंबर टू ये होता है कि जो आपके पास x plus y is equals to eight है, x plus y is equals to eight है, आप क्या करो कि आप इसका y intercept और x intercept ढूंढ लो। एक स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए हमेशा याद रखना दो पॉइंट्स की ज़रूरत होती है, वो कोई भी दो पॉइंट्स हो सकते हैं। मैं y और x intercept ढूंढ लेता हूँ और उस लाइन को बनाने के लिए उन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर दूंगा। अब देखो अगर x plus y is equal to eight है, y intercept पर x कितना होता है, तो zero plus eight, zero plus y is equal to eight, यानी कि y is equal to eight, तो मेरा जो y intercept होगा वो होगा zero comma eight. X intercept पर क्या ज़ीरो होता है, x intercept पर y zero होता है, तो x plus zero is equal to eight, x is equals to eight, यानी कि एट कॉमा ज़ीरो होगा, ठीक है। ये हमारे पास y intercept है, ये हमारे पास x intercept है। हम क्या करें इस लाइन को बनाने के लिए, ये लाइन हमें पता चल गया कि ज़ीरो कॉमा एट से गुजरेगी और एट कॉमा ज़ीरो से गुजरेगी। हम इन दोनों पॉइंट्स को मिलाकर एक सीधी लकीर बना लेंगे, स्ट्रेट लाइन बना लेंगे। स्ट्रेट लाइन बनाने के लिए दो पॉइंट्स की ज़रूरत होती है। जब हम वो बना लेंगे तो फिर हमें पता है कि भाई कंडीशंस के हिसाब से जो एरिया शेड होगा वो कौन सा होगा, वो इस लाइन के नीचे होगा, y is greater than और is equals to के ऊपर होगा और x is less than और is equals to five यानी कि उसके लेफ्ट हैंड साइड पर होगा। कोई मसला है इसमें बताओ वरना इसके पीछे चलेंगे।
हमने ये वाला एरिया इसलिए शेड किया कि वो लेस देन वाला साइन इस वजह से।
क्या?
ये वाला एरिया भी अच्छा।
क्योंकि लाइन के नीचे करना था, लेस देन का साइन था, बिल्कुल लेस देन का साइन था ना, तो लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करना था। कोई मसला है इसमें तो बता दो, वरना पिक्चर ले लो।
और हम सी को देख के करेंगे, जो एट है उसको देख, हम ये समझेंगे y is less than eight.
y is less than,
eight.
जो हमने लाइन, सबसे पहले तो हमने लाइन बना ली ना, ये लाइन बन गई हमारी। अब इस लाइन के नीचे वाला एरिया शेड करेंगे, हाँ या नहीं? लाइन के नीचे वाला एरिया क्यों शेड करेंगे? क्योंकि यहाँ पर लेस देन और is equals to का सिंबल था, ठीक है। बस अब आपने वो एरिया शेड करना था जिस, जो इस लाइन के नीचे हो, इस लाइन के ऊपर हो और इस वाली लाइन के लेफ्ट साइड पर हो, तो वो यही एरिया बनता है और कोई एरिया नहीं बनता। बोलो।
सर वो अपवर्ड के लिए नहीं या अपवर्ड स्लोप के लिए डाउनवर्ड है?
ये upward sloping, downward sloping line है ना, डाउनवर्ड स्लोपिंग लाइन में भी ऐसा ही होगा कि अगर लेस देन का साइन होगा तो लाइन के नीचे वाला एरिया शेड होगा, और अगर ग्रेटर देन का साइन होगा तो लाइन के ऊपर वाला एरिया शेड हो रहा होगा। सही है। एक और क्वेश्चन करते हैं, कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे तो चीज़ें हो जाएंगी। एक काम करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन की पिक्चर लो पहले तो, फिर मैं क्वेश्चन नंबर सेवन या एट में से एक करवाता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन की पिक्चर ले लो, फिर मैं क्वेश्चन नंबर सेवन या एट में से एक करवाता हूँ और फिर कुछ क्वेश्चन करने को देता हूँ। ग्रुप पर ही शेयर कर देना पिक्चर ताकि दूसरे स्टूडेंट्स भी देख लें। कर दूँ स्क्रॉल डाउन? चलो क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा हुआ है plot the following inequalities on graph and identify the feasible region. आप लोग अभी देखते जाओ ताकि आप लोगों को कुछ क्वेश्चन समझ में आ जाए, फिर अभी आप लोग भी प्रैक्टिस करोगे तो और आगे बेहतर हो जाएंगी चीज़ें। बोलते हैं plot the following inequalities on graph and identify the feasible region. पहली जो इनइक्वलिटी है वो इस तरह से दी हुई है, x comma y greater than और is equals to one. इसका मतलब होता है कि x is greater than और is equals to one, y is greater than और is equals to one, दो बातें हैं। इसी तरह से यहाँ पे लिखा हुआ है x comma y is less than और is equals to four, इसका मतलब है x is less than और is equals to four, y is less than और is equals to four, दो बातें हैं। फिर लिखा हुआ है x is greater than और is equals to y, क्या मैं इसको यूं लिख सकता हूँ y is less than और is equals to x? एक ही बात है ना, x is greater than और is equals to y लिखा हुआ हो, यानी कि x जो है वो y या y से ज़्यादा है, तो इसका मतलब y जो है वो x या x से कम है, ठीक है। अब ये हमारे पास जो है ना वो पांच कंडीशंस हो गई जो हमें अपने ग्राफ पेपर पर बनानी है। तो हमने अपना एक्स एक्सिस वाई एक्सिस बनाया, ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये हमारे पास वाई एक्सिस है, ठीक है। और जब उसे लिखा हुआ है x is greater than और is equals to one, तो वो एरिया शेड करना है जहाँ पर एक्स की वैल्यू वन या वन से ज़्यादा हो। यहाँ पर लेट से एक्स जो है वो वन है, x is greater than और is equals to one का क्या मतलब है कि इसके सीधे हाथ पर।
राइट
फिर दूसरी कंडीशन है y is greater than और is equals to one, let से यहाँ पर वाई वन है, y is greater than और is equals to one का मतलब हुआ कि जो हमारा रीजन होगा वो इस लाइन के ऊपर होगा। फिर x is less than और is equals to four, let से यहाँ पर x की वैल्यू फोर है, तो जब वो बोल रहा है कि x is less than और is equals to four, तो मेरा फीजिबल रीजन इसके लेफ्ट साइड पर होगा। और फिर बोल रहा है y is less than और is equals to four, let से वन टू थ्री फोर, यहाँ पर जो है ना वो y four है, तो इसका मतलब जो मेरा फीजिबल रीजन होगा वो इस लाइन के नीचे होगा। फिर बोलता है y is less than और is equals to x, अच्छा y is less than और is equals to x यानी कि y is equals to x की line, y is equals to x की लाइन वो लाइन होती है जो जीरो कॉमा जीरो से गुजरती है, फिर वन कॉमा वन से गुजरती है, फिर टू कॉमा टू से गुजरती है। ये वो लाइन होती है जिस पे हर पॉइंट पर y की वैल्यू x और x की वैल्यू y के बराबर होती है, यानी कि ये वो लाइन होती है जिस जो ओरिजिन से गुजरती है। अगर मैं y is equals to x को y is equals to one x plus zero लिखूँ तो लिख सकता हूँ, और इसको जब मैं एम एक्स प्लस सी से कंपेयर करूँगा तो c जो है वो ज़ीरो होगा और m जो है ना वो वन होगा, यानी कि ये ज़ीरो कॉमा ज़ीरो से गुजरेगी, वन कॉमा वन से गुजरेगी, two comma two, three comma three, four comma four, five comma five, इस तरह की लाइन होगी। और लेस देन और is equals to का साइन है, y left hand side पर है, y positive है, तो अगर लेस देन का साइन है तो मेरा जो शेडेड रीजन होगा वो इस लाइन के नीचे होगा। अब मेरा जो रेलेवेंट रीजन होगा ना वो ये ट्रायंगल होगा। ये ट्रायंगल क्यों होगा, ऊपर वाला ट्रायंगल क्यों नहीं होगा, या ऊपर वाला ट्रायंगल क्यों शेड नहीं, शेड नहीं किया, क्योंकि उसने हमें बोला हुआ था कि लेस देन और is equals to y is less than और is equals to x. अब बताओ कोई सवाल है इसमें? कोई क्वेश्चन नहीं है पक्का? सही है? इसकी भी पिक्चर ले लो अभी, फिर मैं आप लोगों को टाइम भी दूंगा, कुछ क्वेश्चंस करने को भी दूंगा, दो से तीन क्वेश्चंस मैं करवा कर दो से तीन क्वेश्चंस करने को दूंगा। तो इसमें अगर कोई मसला है तो मुझे बता दो, अदरवाइज इसकी पिक्चर ले लो, मैं स्क्रॉल डाउन कर कर एक आखिरी सवाल करवाता हूँ।
कॉमा का मतलब है कि x भी वन ग्रेटर देन वन हुआ y greater ये कॉमा का मतलब है x comma y x comma y greater than one.
क्या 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 क्या? हाँ, इसका मतलब ये है कि x is greater than is equal to one, y is greater than is equal to one, दो बातें। ठीक है भाई, स्क्रॉल डाउन कर रहा हूँ। अच्छा जी, चलो एक आखिरी सवाल एक और मैं करवाता हूँ, उसके बाद फिर जो है वो आप लोगों को कुछ क्वेश्चंस करने को दूंगा। ठीक है, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं।
इस सवाल में आपके पास लिखा हुआ है sketch the feasible region and identify the redundant constraint. अच्छा, कंस्ट्रेंट और इनइक्वलिटी में क्या फ़र्क है? इनइक्वलिटी और कंस्ट्रेंट एक ही बात है। कंस्ट्रेंट का मतलब लिमिट, ठीक है ना, कंस्ट्रेंट का मतलब रुकावट, इनइक्वलिटी भी वही है। रिडंडेंट, रिडंडेंट कंस्ट्रेंट का क्या मतलब होता है? नाकारा, बेकार, जिसके होने ना होने से कोई फ़र्क ना पड़े, ठीक है ना। रिडंडेंट कंस्ट्रेंट वो होता है जिसके होने या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। किसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता? फीजिबल रीजन को। रिडंडेंट कंस्ट्रेंट या इनइक्वलिटी, वो इनइक्वलिटी या वो कंस्ट्रेंट जिसके होने ना होने से फीजिबल रीजन को कोई भी फ़र्क ना पड़े। फ़र्क ना पड़ने का मतलब यह है कि फीजिबल रीजन चेंज ना हो। अगर वो हो तो भी वही फीजिबल रीजन हो, अगर वो ना हो तो भी वही फीजिबल रीजन हो। जिस चीज़ के होने ना होने से कोई फ़र्क ना पड़े। अब पहले तो हम पहला पार्ट करते हैं, sketch the feasible region. Feasible region sketch करते हैं and identify the redundant constraint, तो दूसरा पार्ट है। तो अगर पहले पार्ट की बात करते हैं तो जहाँ पर ये लिखा हुआ है ना x plus y is less than और इज इक्वल्स टू सिक्स, इसको मैं लिख सकता हूँ x plus y is equals to six, और मैं वाई इंटरसेप्ट ढूंढ लेता हूँ और मैं एक्स इंटरसेप्ट ढूंढ लेता हूँ, ठीक है। वाई इंटरसेप्ट पर एक्स कितना होता है?
Zero.
Zero. तो अगर मैं x plus y is equal to six में एक्स की जगह ज़ीरो डालूंगा, वाई कितना आएगा?
Six.
Six आएगा। और एक्स इंटरसेप्ट पर वाई कितना होता है?
Zero.
Zero. तो अगर x plus y is equal to six में मैं वाई की जगह ज़ीरो डालूंगा तो एक्स कितना आएगा? सिक्स। अब मैं साथ साथ इसका डायग्राम भी बनाता रहता हूँ। अगर मैं इसका डायग्राम बनाऊंगा तो ये मेरे पास एक्स एक्सेस है, फिर ये हमारे पास वाई एक्सेस है, और जब सवाल ये बोलता है ज़ीरो कॉमा सिक्स और six comma zero, zero comma six जो है वो लेट से ये आपके पास जो है ना वो, अ, दो चार छः, अच्छा एक काम करते हैं, एक दो तीन छः, चलो तकरीबन तकरीबन यहाँ पे एक ऐसे ही रैंडम ज़ीरो कॉमा सिक्स डाल देता हूँ, और ये फिर लेट से क्या हो जाएगा सिक्स कॉमा ज़ीरो। ये पहली वाली लाइन बन गई, वाई लेफ्ट हैंड साइड पर है, वाई पॉजिटिव है, तो जो शेड होगा रीजन वो इस लाइन के नीचे होगा या ऊपर होगा?
इस लाइन के नीचे होगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन है five x plus three y is less than is equals to fifteen, तो five x plus three y is equals to fifteen का भी हम एक तो वाई इंटरसेप्ट ढूंढते हैं, दूसरा हम एक्स इंटरसेप्ट ढूंढते हैं, ठीक है जी। अच्छा, वाई इंटरसेप्ट पर एक्स कितना होता है? ज़ीरो, तो five into zero plus three y is equals to fifteen, y is equals to five. और एक्स इंटरसेप्ट पर वाई ज़ीरो होता तो five x plus three into zero is equals to fifteen, यानी कि x is equals to three. तो इसके दो पॉइंट्स क्या होंगे? Zero comma five, zero comma five इससे नीचे आएगा कहीं, चलो ये एज्यूम कर लेते हैं कि ज़ीरो कॉमा फाइव है, और three comma zero, three comma zero यहाँ कहीं होगा, सिक्स से पहले आएगा, थ्री कॉमा ज़ीरो, ठीक है जी। ये भी हमने एक बना दिया, ठीक है। अच्छा, फिर है x is less than और is equals to two, x is less than और is equals to to, अगर यहाँ पर एक्स थ्री है तो यहाँ पर लेट से टू होगा। X is less than और is equals to to का क्या मतलब हुआ कि ये जो मैंने अभी लाइन बनाई है इसके लेफ्ट पर होगा रीजन या राइट पर होगा?
राइट पर होगा।
लेफ्ट पर होगा। X is less than और is equals to two, x की वैल्यू टू या टू से कम हो, वन हो, ज़ीरो हो, माइनस वन हो, ठीक है, तो इसके तो लेफ्ट पर होगा, ये मैंने लाइन बना भी दी। और है x comma y greater than और is equals to one, इसका मतलब है x is greater than और is equals to zero, y is greater than और is equals to zero, यानी कि एक्स की वैल्यू ज़ीरो या ज़ीरो से ज़्यादा होगी। वाई एक्सिस पर एक्स ज़ीरो होता है, तो x is greater than और is equals to zero का मतलब है मेरा फीजिबल रीजन जो है ना वो वाई एक्सिस के सीधे हाथ पर होगा, और x is, uh, y is greater than और is equals to zero का मतलब है एक्स एक्सिस पर वाई ज़ीरो होता है, एक्स एक्सिस पर वाई ज़ीरो होता है, तो मेरा फीजिबल रीजन एक्स एक्सिस के ऊपर होगा, तो इफेक्टिवली ये वाला रीजन होगा, ये रीजन होगा ना। देखो ये अगर इस स्पेसिफिक रीजन को जिसको मैंने ग्रीन से शेड किया इसकी बात करते हैं, तो तुम देखो यहाँ पर अगर तुम कंडीशन नंबर थ्री देखो मीट हो रही है, क्या यहाँ पर x की वैल्यू टू या टू से कम होगी? जी सर बिल्कुल, क्योंकि आपने जहाँ पर x is equals to two की लाइन बनाई थी फीजिबल रीजन उसके उल्टे हाथ पर है। क्या यहाँ पर x की वैल्यू ज़ीरो से ज़्यादा और y की वैल्यू भी ज़ीरो से ज़्यादा होगी? बिल्कुल होगी, क्योंकि वहाँ पर मेंशन है कि x is greater than और is equals to zero, y is greater than और is equals to zero, क्योंकि ये x axis के ऊपर है यानी कि वहाँ पे y positive होगा, और y axis के सीधे हाथ पर है यानी कि x positive होगा। फिर ये वाली कंडीशन जो थी इसमें लेस देन और is equals to का साइन था, y left hand side पर था, y positive था। इस कंडीशन के हिसाब से मेरा फिजिबल रीजन वहाँ पर होना चाहिए जो इस लाइन के नीचे हो। क्या इस लाइन के नीचे है? है ना, इस लाइन के तो नीचे। क्या इस लाइन के भी नीचे है? क्यों नहीं है, नीचे ही है ना। ग्रीन, ग्रीन इस लाइन के ऊपर है या नीचे?
नीचे।
नीचे है ना, नीचे ऐसे, ठीक है। तो हाँ
ये लाइन ना भी हो।
हाँ वो तो एक अलग बात है ना, वो एंड के बाद वाला पार्ट है, लेकिन अभी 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 जो फीजेबल रीजन बना हुआ है ना वो इस लाइन के नीचे है, ठीक है। तो ये मेरा फीजेबल रीजन बनता है, ये मेरा फीजेबल रीजन बनता है। X is less than और is equals to 2 के लेफ्ट साइड पर क्यों है ये कह रहे हो?
नहीं, नीचे फर्स्ट और सेकंड वाली।
फर्स्ट देखो लेस देन और इज इक्वल्स टू का साइन है, जो लाइन बनी हुई है zero comma five five three comma zero वाली, ग्रीन वाला एरिया उसके नीचे या ऊपर है? है ना। दूसरा जो लाइन बनी हुई है zero comma six six comma zero वाली, जो ग्रीन वाला एरिया है वो उसके नीचे है या ऊपर है? नीचे, नीचे है ना।
ज़ीरो कॉमा सिक्स के नीचे।
तो लेस देन और is equals to, less than और is equals to, y left hand side पर हो, वाई पॉजिटिव हो, लेस देन साइन का मतलब जो लाइन होगी उसके नीचे एरिया शेड होगा। अब आ जाते हैं दूसरे पार्ट पर जो बोलता था रिडंडेंट कंस्ट्रेंट नाकारा, जिसके होने ना होने से फीजिबल रीजन को कोई भी फर्क ना पड़े। मुझे एक बात बताओ, अगर इस सवाल में, अगर इस सवाल में ये वाली inequality x plus y is less than और is equals to 6 नहीं दी हुई होती, नहीं दी हुई होती तो ग्राफ पे क्या इंपैक्ट पड़ता? ग्राफ पे ये इंपैक्ट पड़ता कि ये लाइन नहीं होती, और अगर ये लाइन नहीं भी होती तो फिर भी मेरा फीजिबल रीजन वही रहता जो अभी है, वो चेंज तो नहीं होता, क्योंकि वो उसकी रुकावट कौन सी लाइन है? उसकी रुकावट तो five x plus three y less than और is equals to fifteen वाली लाइन है, उसकी रुकावट जो है वो x plus y less than और is equals to 6 वाली लाइन नहीं है। तो इसको हम क्या कहेंगे? इसको हम कहेंगे रिडंडेंट कॉन्स्ट्रेंट। रिडंडेंट कंस्ट्रेंट का मतलब ये है कि इसके होने ना होने से, इसके होने ना होने से फीजिबल रीजन पर किसी किस्म का कोई भी फ़र्क नहीं पड़ रहा। अगर ये लाइन बनाई जाए ग्राफ पेपर पर तो भी फीजिबल रीजन वही होगा, और अगर ना बनाई जाए तो भी फीजिबल रीजन वही होगा। फीजिबल रीजन किसी भी तरह से इस लाइन के बनाने या ना बनाने की वजह से चेंज नहीं हो रहा। जो ग्रीन वाला एरिया है, अगर zero comma six, six comma zero वाली लाइन नहीं बनी हुई होती तो भी वही होता, और अगर बनी हुई है तो भी वही है। तो इसको हम कहते हैं रिडंडेंट कंस्ट्रेंट, जिसके होने ना होने से फीजिबल रीजन पर किसी किस्म का कोई भी चेंज या इम्पैक्ट ना पड़े। अब बताओ ये क्लियर है? कोई मसला? हाँ बोलो।
सर ये फोर्थ कंडीशन।
फोर्थ वाली कंडीशन जो ये वाली एक्स कॉमा ये वाली कंडीशन, अच्छा देखो ये जो कंडीशन है ना, यहाँ पर लिखी हुई कंडीशन थी x comma y is greater than और is equals to 0। इसका मतलब होता है x is greater than और is equals to 0, y is greater than और is equals to 0।
और इस कंडीशन के हिसाब से, इस कंडीशन के हिसाब से ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है, ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका वाई एक्सिस है। देखो जो एक्स वाई एक्सिस है, वाई एक्सिस पर कौन सी वैल्यू ज़ीरो होती है? वाई एक्सिस पर हमेशा एक्स जो है ना वो ज़ीरो के बराबर होता है, सेंटर में एक्स ज़ीरो होता है, ठीक है ना। यहाँ पर वन है, यहाँ पर टू है, यहाँ पर थ्री है, यहाँ पर माइनस वन है, यहाँ पर माइनस टू है, यहाँ पर माइनस थ्री है। तो वाई एक्सिस पर, वाई एक्सिस पर एक्स की वैल्यू ज़ीरो होती है। जब सवाल आपको ये बोलते हैं x is greater than और is equals to zero, तो वो ये कहना चाह रहा होता है कि फीजिबल रीजन इसके सीधे हाथ पर बनाना, ठीक है। इसी तरह से, इसी तरह से जब आप y की बात करते हो तो यहाँ पर लेट से y जो है वो माइनस टू है, यहाँ पर y जो है वो माइनस फोर है, यहाँ पर y जो है वो प्लस टू है, यहाँ पर y जो है वो प्लस फोर है। तो जब आपसे सवाल ये कहता है कि भाई आप जो है ना वो y, अ, एक्स एक्सिस पर क्या होता है, एक्स एक्सिस पर y कितना होता है, ज़ीरो होता है।
Zero.
तो जब आपसे सवाल बोलता है y is greater than और is equal to zero, वो ये कहना चाह रहा होता है कि आपका फीजिबल रीजन इस y x, x axis वाली लाइन के ऊपर आएगा। तो इफेक्टिवली जब दोनों कंडीशंस एक साथ मेंशनड होती हैं कि x और y दोनों जो है वो ज़ीरो या ज़ीरो से ज़्यादा होंगे, तो हम फर्स्ट क्वाड्रेंट की बात कर रहे हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट समझते हो ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट में x और y दोनों क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। फर्स्ट क्वाड्रेंट इसको कहते हैं। ये कौन सा क्वाड्रेंट कहलाता है, सेकंड क्वाड्रेंट कहलाता है। इसमें क्या होता है, इसमें x और y में से x जो है वो और y पॉजिटिव होता है, और ये थर्ड क्वाड्रेंट कहलाता है।
Negative.
थर्ड क्वाड्रेंट में क्या होता है, x और y दोनों नेगेटिव होता है, और ये क्या कहलाता है, फोर्थ क्वाड्रेंट कहलाता है।
Negative Fourth quadrant.
इसमें क्या होता है, x और y में से x की वैल्यू जो है वो पॉजिटिव होती है और y की वैल्यू नेगेटिव होती है।
X Y की नेगेटिव।
तो जिस सवाल में आपको ये दोनों कंडीशंस दी हुई हो, इन समरी इन कंडीशंस का मतलब ये है कि आपका डायग्राम जो है ना वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में बनेगा, क्योंकि आपने उस जगह पर अपना जो है वो ग्राफ बनाना है या फिजिबल रीजन बनाना है जहाँ पर दोनों चीज़ें पॉजिटिव हों। क्लियर है? अच्छा चलो अब मेरे ख्याल में, अ, आप लोगों को कौन-कौन से क्वेश्चंस करवाए अभी, सिक्स, सेवन और नाइन, ठीक है ना। आप लोग एक काम करो, अब फाइव करो और एट करो, ठीक है। और जिन लोगों की अकाउंट्स की क्लास है वो चले जाओ।